Hello friends, welcome back. I hope all are doing well. So I am Neha Sethi. Welcome to Share Market with Neha Sethi. Brightcom group share के बारे में बात करेंगे। शंकर शर्मा जी ने फोरेंसिक ऑडिट को लेके कुछ ट्वीट किया है जो आपको ज़रूर पता होना चाहिए। आपको पता है फ्राइडे को शेयर में टेन परसेंट का अपर सर्किट देखने को मिला। फोर्टीन रुपीज़ के आसपास शेयर ट्रेड हो रहा है। सेबी ने इसे A S M stage one में डाल दिया है, बट ये एक पॉजिटिव चीज़ है, आप इसको पॉजिटिवली लीजिए। मंडे को फ्रेंड्स शेयर में थोड़ी सी गिरावट एक्सपेक्ट हम कर सकते हैं, क्योंकि जब भी ये शेयर इतना अच्छा रिटर्न देता है उसके बाद गिरावट होती ही होती है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो का पर्पस क्या है? इस वीडियो का पर्पस है कि शंकर शर्मा जी ने कुछ ट्वीट किया है अबाउट brightcom group share से रिलेटेड, तो वो आपको ज़रूर पता होना चाहिए। आपको पता है काफ़ी अंडर वैल्यूड शेयर है, काफ़ी नीचे आ चुका है। इसके फंडामेंटल्स पॉजिटिव है, एक प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है, बट स्टिल ये शेयर लगातार गिरावट पे जा रहा है। तो फ्रेंड्स आपको पता होगा कि लॉक इन पीरियड है जो शंकर शर्मा जी का, वो भी ट्वेंटी थर्ड अप्रैल को ख़त्म होने वाला है। तो इनका इन्वेस्टमेंट है brightcom ग्रुप शेयर में, काफ़ी अच्छा इन्वेस्टमेंट है शंकर शर्मा जी का, और ये अभी लॉक इन पीरियड में है। तो लॉक इन पीरियड में अगर होते हैं तो वो शेयर्स को सेल नहीं कर सकते, बट उनका lock in period twenty third April को फिनिश हो जाएगा। तो अब ये देखना है कि क्या वो शेयर को सेल करके brightcom ग्रुप शेयर से निकल जाते हैं। तो ये अभी जैसा वक्त आएगा, टाइम आएगा, मैं आपको ज़रूर अपडेट कर दूंगी इस बारे में। तो अब एक न्यू ट्वीट किया गया और उनसे पूछा गया है कि प्लीज़ एडवाइस कीजिए brightcom ग्रुप शेयर के बारे में, क्या ये इस प्राइस से रिकवर करेगा या नहीं करेगा, हंड्रेड रुपीज़ को क्रॉस करेगा या नहीं करेगा। ऐसा ट्वीट करके लोग पूछ रहे हैं शंकर शर्मा जी को। तो फिर उन्होंने आंसर दिया है कि एफ ए इशू की वजह से ये शेयर अटका हुआ है, फोरेंसिक ऑडिट ही इसका मेन रीज़न है, उसकी वजह से ये शेयर अटका हुआ है, उसको पहले सॉल्व करना पड़ेगा और उसके बाद जब ये क्लियर हो जाएगा तभी ये शेयर आपको एक अच्छी रिकवरी दिखाएगा। तो उन्होंने साफ साफ बोल दिया है कि फोरेंसिक ऑडिट, वही मैं भी आपको यही बोलती हूँ कि फोरेंसिक ऑडिट की वजह से शेयर जब तक क्लियर नहीं होता तब तक एक अच्छी रिकवरी, अच्छा ट्रस्ट हमें देखने को नहीं मिल सकता। सो, उन्होंने भी यही बोला है। So this is the update जो आपको पता होना चाहिए कि शंकर शर्मा जी ने रिसेंटली क्या ट्वीट किया है। So this video is only for educational purpose, खुद से रिसर्च कीजिए फिर इन्वेस्टमेंट कीजिए। मंडे को हम थोड़ी गिरावट एक्सपेक्ट कर रहे हैं, बट अगर निफ्टी काफ़ी ज़्यादा ऊपर रही तो फ्रेंड फिर ये शेयर थोड़ा पॉजिटिव रिटर्न देता देखने को मिलेगा। फिफ्टीन रुपीज़ इसका इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, उसको ब्रेक करेगा तो फिर ट्वेंटी तक की रैली देखने को मिल सकती है, लेकिन अगर फिफ्टीन से नीचे रहा तो फिर ये आपको डाउन ट्रेंड में ही दिखेगा अभी। सो थैंक यू. चैनल हो गया फर्स्ट टाइम विजिट प्लीज़ कर लीजिए subscribe. This is all about brightcom group share जो रिसेंट अपडेट आया है, सेबी इसको A S M stage one में भी डाल चुका है, ये भी आपको पता होना चाहिए। इन फ्यूचर जो अभी टेन परसेंट का सर्किट है वो चेंज होके भी फाइव परसेंट का भी हो सकता है। सो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। चैनल को कर दीजिए subscribe. Still if you have any query you can ask me in the comment box. Thank you so much.